आज की इस वीडियो में बात करेंगे बी ए 6th semester के Political Science यानी rajniti shastra के फर्स्ट पेपर के most important question and answer के बारे में। जिन जिन भी यूनिवर्सिटी व कॉलेज में स्टूडेंट की परीक्षा लगी है Political Science rajniti shastra की और वो बी ए 6th semester के हैं तो उनको वीडियो कंप्लीट जरूर देखनी चाहिए, क्योंकि इसमें से काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन आपकी परीक्षा में आने वाले हैं। देख लीजिए प्रूफ के तौर पर बी ए तृतीय वर्ष यानी कि बी ए थर्ड ईयर सेमेस्टर आपका सिक्स है, सब्जेक्ट rajniti shastra है, प्रश्न पत्र यानी क्वेश्चन पेपर का नाम है भारतीय राजनीतिक विचारक, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं इंडियन पॉलिटिकल थॉट। ठीक है, कोर्स कोड या देखिए यहाँ पर पूरा पड़ा है, मतलब प्रश्न पत्र का कोड देख लीजिए। तो जितने भी क्वेश्चन आएंगे वो भारत के जितने भी राजनीतिक विचारक हैं, जिन्होंने राजनीतिक क्षेत्र में अपना योगदान दिया है, अपने, अपना पक्ष रखा है, अपने विचार बताए हैं, उन्हीं से संबंधित क्वेश्चन होंगे। जितने भी विद्वान होंगे वो भारत के ही होंगे, इस बात को ध्यान रखेंगे। चलिए आते हैं क्वेश्चन आंसर की ओर। तो पहला प्रश्न है कि एम एन राय की नौ मानवतावाद संबंधी विचार के बारे में बताइए। ठीक है, तो एम एन राय जो कि प्रमुख राजनीतिज्ञ हैं, इनके नौ मानवतावादी सिद्धांत क्या हैं या फिर विचार क्या हैं वो आपको बताना है। तो पहला है कि व्यक्ति के स्वतंत्रता की रक्षा, यानी कि जो इंसान होता है वो स्वतंत्र, उसकी रक्षा करना, रक्षा। दूसरा है कि दार्शनिक आधार भौतिकवादी। तीसरा है मनुष्य के क्रियाकलापों का लेखा जोखा, यानी कि पूरा रिकॉर्ड जिसको बोलते हैं। अगला कि राजनीतिक आर्थिक सामाजिक शक्तियों से स्वतंत्र हो। स्वतंत्रता जैविक विकास की विरासत है। मनुष्य बुद्धिशील एवं सामाजिक प्राणी है। और अगला है विश्व बंधुत्व पर बल। तो ये कुछ प्रमुख, अ, विचार हैं, अ, एम एन रॉय के, जिनको ध्यान रखना है। हालांकि क्वेश्चन बहुत कम आता है, कभी कदार आता है, इस बार गारंटी नहीं कि आएगा कि नहीं आएगा, लेकिन कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं जो गारंटी वाले हैं, उनके बारे में हम आपको ज़रूर बताएंगे। अगला क्वेश्चन है कि समग्र क्रांति के कुछ उद्देश्य बताइए। तो समग्र क्रांति का उद्देश्य है लोकतंत्र की समुचित व्यवस्था, यानी कि एक परफेक्ट लोकतंत्र बना रहे उसकी व्यवस्था करना नियम कानून से, सत्ता का विकेंद्रीकरण। तीसरा है न्यायपूर्ण व्यवस्था की सा-, स्थापना, मतलब कि कोई जो जायज है वो जायज है, जो गलत है वो गलत है, जो सही है वो सही है, न्याय होना चाहिए। ठीक है। अगला कि जनशक्ति को जागृत करना, स्वयं सेवक, ठीक है, स्वयं, अ, सेवकों की भूमिका। तो ये कुछ प्रमुख समग्र क्रांति के उद्देश्य हैं जिनको ध्यान रखना है। भी क्वेश्चन हमेशा नहीं आता, कभी कदार ही फंसते होएगा और हमेशा नहीं आएगा, लेकिन फिलहाल क्वेश्चन है और उसका उत्तर बना, बताना बनता ही, क्या बता ही जाए। अगला प्रश्न है कि लोकतंत्र के प्रति, आ, मन, ठीक है, मानवेंद्र नाथ राय की दृष्टिकोण बताइए। तो ये भी क्वेश्चन मेरे अकॉर्डिंग आप लोग इग्नोर कर सकते हैं, अगर आपकी परीक्षा अगर दो ही तीन दिन में लगी है, अगर ज़्यादा समय है पंद्रह से बीस दिन महीने भर का, तो इस क्वेश्चन का उत्तर पढ़ें, अदरवाइज इग्नोर कर दें। ठीक है। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि ए, तो अगला क्वेश्चन है कि इकबाल के राष्ट्रवादी संबंधी विचार बताइए। क्वेश्चन हमेशा तो नहीं आएगा, उम्मीद बहुत कम है, लेकिन थोड़ा परिचय पढ़ लीजिएगा। इकबाल के विचार प्रारंभ में राष्ट्रवादी थे। उन्होंने राष्ट्रीय भावनाओं पर बल दिया, सामूहिक जीवन के महत्व पर उन्होंने बल दिया, सामूहिक प्रार्थना की पद्धति एवं भाईचारे की भावना को न केवल धार्मिक दृष्टि से अपितु राजनीतिक दृष्टि से भी महत्वपूर्ण माना है। बाद में इकबाल के विचारों में परिवर्तन आया और वे अखिल इस्लामाबाद की वकालत करने लगे। उन्होंने अखिल इस्लामाबाद की धारणा, ठीक है, धारणा को प्रोत्साहित किया और भारत में एक मुस्लिम राज्य की स्थापना की ठीक है, स्थापना के बीज बुए। यह नया राष्ट्र पाकिस्तान के रूप में अस्तित्व में आया। इस प्रकार इकबाल पहले कट्टर राष्ट्रवादी थे। वे हिंदू मुस्लिम एकता के हिमायती थे। उन्होंने अपनी कविताओं में देश की एकता और अखंडता पर बल दिया है। यही कारण है कि पहले वे राष्ट्रवादी कवि माना जाता है। मतलब कि जो इकबाल हैं वो राष्ट्रवादी कवि माने जाते हैं। ठीक है, ध्यान रखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सर्वोदय पर जयप्रकाश नारायण के विचार बताइए। तो चलिए जानते हैं इसका उत्तर। उत्तर लिखेंगे कि आज़ादी के बाद कांग्रेस के द्वारा जब गांधी जी के सपनों को साकार नहीं किया गया तो जयप्रकाश नारायण जी ने गांधी जी को या फिर गांधी जी, गांधी और विनोबा भावे के सर्वोदय का मार्ग अपनाया। मतलब कि जब इनके जो जो चाहते थे वो नहीं हो रहा था, तब तब जयप्रकाश नारायण ने गांधी और विनोबा भावे को सर्वोदय का मार्ग अपनाया। सर्वोदय का अर्थ है सभी का कल्याण। जयप्रकाश के अनुसार सर्वोदय का आदर्श है कि एक अहिंसक, शोषण रहित और सहकारिता के आधार पर समाज की स्थापना करे या व्यवस्था में परिवर्तन लाने का एकमात्र साधन है। सर्वोदयी समाज में राजस्व का पचास प्रतिशत धन ग्राम पंचायतों द्वारा खर्च किया जाए, ठीक है। और सर्वोदय के पाँच आधार हैं। पहला है कि जाति रहित वर्ग रहित समाज की स्थापना करना। दूसरा है सार्वजनिक क्षेत्र में स्वच्छ और कौशल प्रशासन। और तीसरा सामाजिक स्वास्थ्य का आधार विकेंद्रीकरण। और अगला है कि समस्त शक्ति जनता को प्राप्त हो, अधिकारी वर्ग अपने आप को जनता का सेवक समझे। तो इस प्रकार आप लिख सकते हैं सर्वोदय के कुछ प्रमुख आधार हैं जिनके बारे में ध्यान रखेंगे। फंस सकता है, गारंटी नहीं, लेकिन फंस सकता है। अगला क्वेश्चन गारंटी वाला है कि फंसेगा फंसेगा। <clears throat> धर्मनिरपेक्षता पर नेहरू जी के विचार बताइए। तो उत्तर लिखेंगे कि पंडित नेहरू ने सभी धर्मों का सम्मान किया है, या फिर सभी धर्मों को समान माना है। हिंदू होते हुए भी वे हिंदू धर्म के पचड़े में नहीं पड़े। उनके अनुसार भारत ने अपने धार्मिक विद्वेष के कारण गौरवमयी संस्कृत को बहुत हानि पहुंचाई है। उन्होंने कांग्रेस के सभी नेताओं, हिंदू एवं मुसलमानों में बुराइयाँ देखी हैं और उन्हें दूर करने का प्रयास किया। नेहरू ने लिखा कि मैं फांस, मैं किसी मत, मतांतर या धर्म से जकड़ा हुआ नहीं हूँ। मैं मानव के नैसर्गिक आध्यात्मिक स्वरूप में विश्वास अवश्य करता हूँ। धर्म के आधार पर लड़ाई झगड़े न किए जाएं। देश की आज़ादी की लड़ाई में हिंदू और मुसलमान दोनों का योगदान रहा है। वे हिंदू मुस्लिम एकता के पक्षपाती थे। सभी धर्मों के साथ समान आदर भाव, रिस्पेक्ट, ठीक है, थी और यही नेहरू जी का विचार था। किसी के साथ कोई भेदभाव ना हो, अतः धर्मनिरपेक्षता के समर्थक पंडित जवाहरलाल नेहरू जी थे। इस बात को भी ध्यान रखेंगे। अगला कि विकेंद्रीकरण पर गोखले के विचार बताइए। तो लिखेंगे कि निम्न सुझाव है। पहला है कि सत्ता के सबसे नीचे की इकाई ग्राम पंचायत हो जिसे संगठित किया जाए। दूसरा है पंचायतों के बाद जिला परिषदों का गठन हो तो सत्ता के माध्यम से या फिर सत्ता के मध्य में हो। और अगला है कि इसके ऊपर विधान परिषद हो या फिर इसके ऊपर विधान परिषदें हों जिससे अधिक शक्तियाँ दी जाएँ। तो इस प्रकार आप बेसिक परिचय लिखेंगे इसके बारे में, काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन साबित होगा एग्जाम के लिए। अगला है कि स्वशासन संबंधी गोखले के विचार बताइए, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि स्वशासन संबंधी गोखले के विचार बताइए। तो इसका उत्तर लिखेंगे नंबर एक पे कि इंग्लैंड के समान भारत में प्रतियोगी परीक्षाओं का आयोजन हो, भारतीय मंत्री परिषद और ठीक है वायसराय की क्रम कार्य कार्यकारिणी में भारतीयों को भी प्रतिनिधित्व दिया जाए, ठीक है। तो इस प्रकार लिखेंगे कुछ प्रमुख बातें और मांग। अगला प्रश्न है कि नव समाजवाद पर लोहिया यानी कि राम मनोहर लोहिया के विचार बताइए, ठीक है। तो पहला है विचार कि सभी उद्योगों, बैंकों व बीमा कंपनियों का राष्ट्रीयकरण। दूसरा है संपूर्ण संसार में जीवन का स्तर का सुधार, एक विश्व संसद की स्थापना, ठीक है। तो इस प्रकार आप समझ सकते हैं और काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन है, इम्पोर्टेंट है, ठीक है एग्जाम के लिए। अगला क्वेश्चन है कि दल विहीन लोकतंत्र पर जयप्रकाश नारायण के विचार बताइए। तो उत्तर लिखेंगे कि जयप्रकाश नारायण ने लोकतंत्र में सबसे बड़ा दोष राजनीतिक दलों को माना है। यदि राजनीतिक दल देश से समाप्त हो जाए तो अच्छा होगा, ठीक है। दलीय राजनीति से नैतिक मूल्यों का पतन होता है, अतः बिना राजनीतिक दलों को या फिर बिना राजनीतिक दलों के लोकतंत्र, ठीक है, लोकतंत्रात्मक व्यवस्था को मजबूत किया जाना चाहिए। तो इस प्रकार लिखेंगे इसका उत्तर। अगला कि समता और न्याय पर डॉक्टर राम मनोहर लोहिया के विचार बताइए, ये भी क्वेश्चन है, अवध यूनिवर्सिटी वाले स्टूडेंट जरूर पढ़ेंगे, ठीक है, बाकी वाले इग्नोर कर सकते हैं। अगला है कि गांधी जी का राष्ट्रवाद विश्व प्रेम का अंग है, ठीक है, तो गांधी जी राष्ट्रवाद को अंतर्राष्ट्रवाद से अलग नहीं मानते थे। उनके दर्शन में राष्ट्रवाद विश्व प्रेम एक अंग है, ठीक है। इसके अनुसार के अनुसार मानवता के लिए मरने की अधिकांश आकांक्षा, ठीक है, मरने की आकांक्षा के पूर्व भारत की या फिर भारत को जीना सीखना होगा। गांधी जी ने पीड़ितों का उद्धार किया तथा विश्व सेवा के कल्याण में लगे रहे, ठीक है। और उनका कहना था कि व्यक्ति राष्ट्रवादी हुए बिना अंतर्राष्ट्रवादी नहीं हो सकता। तो इस प्रकार बेसिक परिचय लिखेंगे इसके बारे में। अगला क्वेश्चन है कि वर्ण जाति एवं व्यवस्था पर डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के विचार, ठीक है, ये भी हाई लेवल क्वेश्चन कई बार आ चुका, जरूर तैयार कर लीजिएगा, बहुत ही हाई लेवल का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, अच्छे से तैयार कर लीजिए, काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन बहुत ही पॉपुलर है जो कि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी से जुड़ा आएगा, बहुत ही हाई लेवल का क्वेश्चन है। उत्तर लिखेंगे, प्रारंभ में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने किसी धर्म की आलोचना नहीं की, लेकिन अब उन्होंने देखा कि दलितों के साथ अन्याय हो रहा है, उच्च जातियों खान पान रहन सहन में भेदभाव कर रही हैं, तो उन्होंने हिंदू धर्म से नाता तोड़ने का निश्चय किया। जो सभी धर्म को पानी देने को तैयार नहीं, वह धर्म नहीं सजा। हिंदू धर्म में दलितों को धार्मिक स्थानों पर जीने से रोका जा सकता है, तो अंबेडकर इससे काफ़ी दुखी हुए। इससे दुखी होकर कुछ लोगों ने इस्लाम और कुछ लोगों ने ईसाई धर्म को स्वीकार कर लिया। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का, ठीक है, झुकाव बौद्ध धर्म की तरफ था। उन्होंने अपने अनुयायियों के साथ बौद्ध धर्म को स्वीकार कर, ठीक है, स्वीकार कर लिया। महात्मा गांधी ने या फिर महात्मा बुद्ध ने वर्ण व्यवस्था को कर्म कर, ठीक है, कन्फर्म के आधार पर माना गया था। गीतों में, में भी कर्म, ठीक है। तो इस प्रकार लिखेंगे आप बेसिक परिचय डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के धर्म संबंधी विचार, राजनीतिक विचार, ठीक है। इसी प्रकार के क्वेश्चन देखने को मिलेंगे जिनको आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि मानवतावाद पर नेहरू का दर्शन। तो पंडित जवाहरलाल नेहरू एक राजनीतिक थे, उन्होंने नैतिक, लेकिन उन्होंने नैतिक आदर्शवाद में उनकी आस्था बनी रही। दलितों या फिर दलित शोषित पीड़ितों एवं अपेक्षित लोगों के प्रति उनके मन में अगाध श्रद्धा थी। वे उच्च मानव मानव मूल्यों के लिए जूझते रहे। नेहरू व्यक्ति को व्यवहारिक अनुभव प्रधान नैतिक एवं सामाजिक परोपकारी मानवतावादी के रूप में देखना चाहते थे। मानवतावाद को वे आधुनिक आधुनिक युग का सर्वोत्तम आदर्श मानते थे। उनकी अनुभूति थी कि मनुष्य को आत्म बलिदान की शक्ति, ठीक है, आत्म बलि बलिदान की शक्ति अपने भीतर विद्यमान किसी दिव्य शक्ति से प्राप्त होती है। उन्होंने अपने जीवन में उन लोगों को राजनीतिक स्वतंत्रता के लिए भी प्रयत्न किया था। इस प्रकार पंडित जवाहरलाल नेहरू मानवतावाद के सच्चे पुजारी थे, ठीक है। तो नेहरू का पंचशील सिद्धांत के बारे में बताइए, ठीक है। इसी तरह के क्वेश्चन आपको परीक्षा में देखने को मिलेंगे और काफ़ी हेल्पफुल वीडियो है, समय ज़्यादा ना हो इसलिए हम वीडियो को यहाँ पर एंड करेंगे। और ठीक है, इसमें बहुत सारे क्वेश्चन हैं और ये पूरी की पूरी क्वेश्चन आंसर की जो पीडीएफ है ये आपको Telegram व्हाट्सएप पे मिल जाएगी, ठीक है। और इसमें दिए गए सारे क्वेश्चन का उत्तर तैयार कर लेंगे और इसमें जो जो क्वेश्चन दिए गए हैं इनका उत्तर तो आपको तैयार कर लें, जिससे जिस प्रश्न का उत्तर नहीं मालूम है सिंपल सा उस पर आपको गूगल पे जाना है और आपको टाइप कर देना जिस भी ए, मतलब कि क्वेश्चन आपको जानना है कि कौन कौन से इंपॉर्टेंट है या फिर इस तरीके के मॉडल पेपर डाउनलोड करना क्वेश्चन पेपर, तो आप लोग इस तरह नोट करे रहेंगे, काफ़ी हेल्प मिलेगी, ठीक है। और फिलहाल ये आपका अपना ही चैनल success2u है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, ठीक है, ताकि आपको समय रहते सारी वीडियो का नोटिफिकेशन और सभी जानकारी मिलती रहे, ठीक है। और चलिए मिलते हैं आपको एक और नई वीडियो के साथ, जब तक के लिए जय हिंद। ये आपका अपना ही चैनल success2u सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताकि आपको समय रहते सारी अपडेट मिलती रहे, ठीक है। और जय हिंद।